दोस्तो हमारी यह धर्ती अजीबो गरीब जीव जनतुओ और कीडो मकोडो से भरी पड़ी है आज की टोपिक में मैं जो आपको बताने वाला हूँ वो सायद आज से पहले आपने कही नहीं सुनी होगी जी हाँ दोस्तो पुद्रत ने ऐसी कई चीजे बनाई है जिने हम देख कर भी नहीं समझ सकते हालांकि कोई चीज दिखने में उतनी खतरनाक नहीं लगती है जितनी वो हो सकती है हम बात कर रहे हैं ऐसे कीडे मकोडो की जो अगर काट कर भी निकल जाए तो हम उन्हें ज़्यादा गंबिरता से नहीं लेते हैं दोस्तो आज हम जिस कीडे की बात करने वाले हैं वो हमारे सरीर का पूरा सिस्टम ही बदल देने की समता रखती है आज हम जिस छोटे से कीड़े की बात कर रहे हैं वो बड़े से बड़े मानसाहारी इंसान को भी साकाहरी बनाने की ताकत रखता है दोस्तो यह एक एसा कीड़ा है जो आपकी खाने पीने की आदतों को टार्गेट करता है जिस किसी को इस कीड़े ने कभी काटा उसकी प्लेट से चिकन मटन गायब हो गया और वो साग सब्जियों पर अपना ध्यान लगाने लगा तो दोस्तो चलिए अब हम जानते हैं कि आखिर इसकी दिल्चर्फ कहाने क्या है फोटे सी कीड़े की एक बाइट का कमाल दोस्तो हम जिस कीड़े की बात कर रहे हैं उस कीड़े का नाम है लोन इस्टार्टिक यह कीड़ा काफी छोटा सा होता है और इसकी फीट पर एक सफेद दाग होता है और ये अमेरिका के Midwest East और South East region में पाय जाता है दोस्तो भले ही इस कीड़े का साइज छोटा होता है लेकिन इस कीड़े के साइज पर ना जाए इससे बचने की सलाई इसलिए दी जाती है क्योंकि ये Lime Disease का संचारक है इसकी काटने से तोचा पर लाल चकत्ते और जलन होती है फिर दर्द, गर्दन में दर्द और चेहरा हिला पाने तक में दिक्कत मासूस होने लगती है ये तो सिर्फ उपरी लच्छन है अंदर से जो परवाव दिखता है वो भी बहुत खौपनाक है बना देता है सुद्दिशा कहारी दोस्तों इस कीड़े में एक खास सुगर होती है जिसे अलफा गेल काते हैं काया जाता है कि लाखों साल पहले ऐसा तत्व इंसान के शरीर में भी होता था लेकिन अब नहीं है जैसे ही अलफा गेल इंसानी खून से मिलता है शरीर इससे लड़ने के लिए एंटी बोडी बनाना शुरू कर देता है ताकि अगली बार अगर ये अव्यव आया तो शरीर उससे इम्म्यून हो सके अब दिक्कत यह है कि अलफा गेल, रेड मीट, पॉर्ट और कुछ दूद वाली चीजों में भी मिलता है एसे में इन्सान जब एसी कोई भी चीज खाता है तो अलफा गेल के शरीर में पहुंचते ही एंटी बोडी शक्री हो जाती है और भयानक एलर्जिक रियक्शन देखने में आते हैं साथ सब्दों में कहे तो इन्सान को मीट से एलर्जी हो जाती है और मजबूरी में उसे इस से दूर होना पड़ता है और इस तरह की एलर्जिक रियक्शन से बचने के लिए उस इन्सान को साकारी बनना पड़ता है साहे उसे नौन वेज इतना भी अधिक पसंद क्यों न हो तो दोस्तों इस छोटे से कीड़े के बारे में यह रोचक जानकारी आपको कैसी लगी आप कमेंट करके जरूर बताए और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें धन्यवाद